आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आपको भी अपना वजन कम करना है तो आपको क्या खाना चाहिए और क्या बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। वजन कम करना आसान नहीं है, लेकिन अगर सही तरीके से योजना बनाकर उस पर काम किया जाए तो उतना मुश्किल भी नहीं है। कितनी भी एक्सरसाइज कर लें, जिम में वर्कआउट कर लें, खूब पसीना बहा लें, लेकिन अगर खान पान सही नहीं है तो सब व्यर्थ है। इसलिए इस वीडियो में जानिए कि वजन कम करने के लिए आहार में क्या लेना चाहिए और क्या नहीं लेना चाहिए। अगर हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। अगर पेट कम करना है तो आहार में कम कार्बोहाइड्रेट लें। सफ़ेद चावल, बिस्किट और गेहूं के आटे की रोटी जैसे कि साधारण कार्बोहाइड्रेट में ज़्यादा शक्कर होती है, जो कि नुकसानदायक हो सकती है। इस समय आप बाजरा रोटी, ओट्स या ब्राउन राइस का सेवन कर सकते हैं। प्रोटीन से भरपूर आहार लें। मूंग दाल को प्रोटीन के सबसे अच्छे स्रोत में से एक माना जाता है। 100 ग्राम मूंग दाल में 24 ग्राम प्रोटीन होता है। प्रोटीन प्राप्त करने के लिए आप चिकन खा सकते हैं, टूना, मुर्गा, मछली में हाई प्रोटीन होता है, तो आप इन सब का सेवन कर सकते हैं। दूसरी तरफ प्रोटीन के प्रमुख पौधे जैसे कि नट्स, बीज यानी कि सीड्स, आलू, साबुत अनाज और फलियां शामिल हैं। मोटापा घटाना है तो विटामिन को आहार में शामिल जरूर करना चाहिए। नट्स, फल और पत्तेदार सब्जियां जरूर खाएं। विटामिन सी जैसे कि नींबू, अमरूद, संतरा, पपीते का सेवन उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जो कि अपना वजन कम करना चाहते हैं। यह फैट बर्न करता है, इससे आपको आपके वजन कम करने में मदद मिलेगी। वजन कम करना है तो अच्छा वसायुक्त आहार जरूर लें। सरसों का तेल, राइस ब्रान ऑयल, जैतून का तेल, तिल का तेल, मूंग तेल आदि भोजन के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन ट्रांस फैट से बचें। रात को सोने से पहले ग्रीन टी पीने से आप अपने लक्ष्य को जल्दी पा सकेंगी। रात को डिनर के बाद चेरी खाएं। इसको खाने से वजन कम करने में मदद मिलेगी। वजन घटाने के लिए दालचीनी का इस्तेमाल फ़ायदेमंद रहेगा। सुबह के नाश्ते के पहले और सोने के पहले इसे ज़रूर लें। शहद लें क्योंकि इसमें मौजूद आवश्यक हार्मोन्स भूख को दबाने और वजन घटाने में सहायता करती है। शरीर में पानी की कमी से मेटाबॉलिज्म पर बुरा असर पड़ता है, जिससे शरीर फैट बर्न नहीं कर पाता। लेकिन ज़्यादा पानी पीने से भूख भी कंट्रोल में रहती है और वजन भी नहीं बढ़ता। काली मिर्च को अपने भोजन में ज़रूर शामिल करें, ये आपके पेट को ठीक रखेगी और आपके शरीर की कैलोरी को जलाएगी। अब ये भी बात कर लेते हैं आखिर आपको क्या नहीं खाना चाहिए। शुगर वाले ड्रिंक्स अवॉइड करें, इसमें बहुत अधिक स्वीटनर होता है, इससे आपका वजन और बढ़ेगा। बाहर का खाना ना खाएं क्योंकि एक दिन का बाहर खाना आपके लिए पूरे टारगेट को पानी फेरने के बराबर होगा। लोग वजन घटाने के लिए दही का सेवन ज़्यादा करते हैं, लेकिन ज़्यादा दही का सेवन करने से वजन बढ़ सकता है।
अगर आप बाहर के मार्केट के फ्रूट जूस पीते हैं तो बिल्कुल भी ना पिए, आप घर का बना पी सकते हैं। समोसे, मोमोज या नूडल्स में मैदा होता है जिसमें फाइबर नहीं होता, जो कि रिफाइंड आटा होता है। इससे आपका वजन और बढ़ेगा। डीप फ्राइड चीज़ें ना खाएं, यह वेट बढ़ाएगा। शराब भी शरीर में मोटापा बढ़ाती है, इससे फैटी लीवर डिसीज होने का खतरा भी बढ़ जाता है। अगर आप अपनी डाइट में मीट को हटा नहीं सकते तो इसके सेवन को कम ज़रूर करें। ज़्यादा मात्रा में नमक का सेवन बिल्कुल भी ना करें। फ्रेंच फ्राइज को हेल्दी ना समझें, इसमें बहुत कम विटामिन, मिनरल्स या फाइबर होता है। इसमें ज़्यादा सोडियम और ट्रांस फैट होता है जो आपके पेट के लिए ठीक नहीं होता। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो एक कमेंट ज़रूर करें।